जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। दोस्तों, साल 2020 का आखिरी चंद्र ग्रहण लगने जा रहा है 30 नवंबर को। साथ ही आज यानी कि 30 नवंबर को देवों की दिवाली भी है। देव दिवाली होने से और साथ ही चंद्र ग्रहण होने से ये बहुत ही शुभ संयोग बन जाता है और इसके साथ ही इस बार चंद्र ग्रहण वृषभ राशि में होगा और रोहिणी नक्षत्र भी लगेगा। रोहिणी नक्षत्र का स्वामी चंद्रमा ही है जो इस दिन वृषभ राशि में गोचर कर रहा है। 30 नवंबर की दोपहर एक बजकर दो मिनट से लगेगा चंद्र ग्रहण और जो कि शाम पाँच बजकर तेईस मिनट तक रहेगा। वृषभ राशि में ये चंद्र ग्रहण उपछाया लगेगा। दोस्तों, चंद्र ग्रहण है, साथ ही देवों की दिवाली का दिन है और रोहिणी नक्षत्र रहेगा। तो ये जो संयोग है, ये बहुत ही अद्भुत संयोग बन रहा है। ऐसा संयोग सालों में बनता है। ये संयोग छह राशि वाले जातकों के लिए बहुत ही शुभ, बहुत ही शानदार साबित होने वाला है। तो आइए बात करते हैं कौन सी हैं वो छह राशियाँ। दोस्तों, इनमें पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के जातकों के लिए ये चंद्र ग्रहण देवों की दिवाली खुशियों को कई गुना बढ़ाएगी। उत्साह, उमंग और आकर्षण बढ़ेगा। निजी जीवन में प्रेम और उल्लास रहेगा। समय आप अपने प्रयासों को पहले से ज़्यादा तेज करेंगे। शुरू में कार्य व्यापार में लाभ का प्रतिशत बहुत ही ज़्यादा रहेगा। तो दूसरी राशि है वृषभ राशि। खुशियों को अनोखे ढंग से मनाने की कोशिश आप करेंगे। अपने मित्रों, अपने प्रियजनों की खुशी कई गुना बढ़ा देंगे। इस राशि के जो कारोबारी हैं, व्यापार करने वाले हैं, वो अपने प्रतिस्पर्धियों से आगे रहेंगे। आर्थिक लाभ बहुत अच्छा रहेगा इस समय। आप इस समय मूल्यवान वस्तुएँ खरीद सकते हैं, लग्जरी आइटम खरीद सकते हैं और आपके इन प्रयासों को देखकर आपके विरोधी आपकी, आपसे ईर्ष्या करेंगे, आपसे जलेंगे। भूमि भवन के मामले में भी अच्छे योग बनेंगे। दोस्तों, तीसरी राशि है मिथुन राशि। दोस्तों चंद्र ग्रहण और देवों की ये दिवाली आपके लिए भाग्य के लिए बहुत ही लाभदायक सिद्ध होगी, आपके लिए भाग्यकारी सिद्ध होगी। इस समय आप अपने आप को सबसे आगे पाएँगे। सौंदर्य बोध और सामंजस्य बढ़ेगा, भौतिक संसाधनों में वृद्धि होगी, नए वाहन और भवन प्राप्ति के योग भी बनेंगे। अपने प्रियजनों के साथ खुशियाँ साझा करेंगे, जो कि आपके लिए यादगार पल बनेंगे। दोस्तों, चौथी राशि है धनु राशि। संचार संपर्क को बेहतर बनाता हुआ ये दिन आपके लिए बहुत ही शुभ साबित होगा। भाग्य की प्रबलता आपके साथ रहेगी, अपनों की कृपा के पात्र बनेंगे, उम्मीद से ज़्यादा लाभ अर्जित कर पाएँगे। भूमि, भवन, वाहन, इस तरह की चीज़ों को बढ़ाने का प्रयास करेंगे। कोई नई भूमि, भवन, वाहन आप खरीद सकते हैं। लोग आपकी सफलता से प्रभावित होंगे और अपनों के बीच आप आकर्षण का केंद्र बने रहेंगे। दोस्तों, पांचवी राशि है मकर राशि। देवों की ये दिवाली आपके लिए बहुत ही शुभ साबित होने वाली है। इस समय आप अपनी सफलता के चरम शिखर पर होंगे। आज साथियों का साथ और समर्थन आपको उत्साहित रखेगा, मनोबल ऊंचा रहेगा, बेहतर करके दिखाने में आप यकीन रखेंगे। अपनी मेहनत के बल पर कुछ हासिल करके दिखाने में यकीन रखेंगे। छठी राशि है कुंभ राशि। चंद्र ग्रहण का जो ये समय है, देवों की दिवाली, साथ ही रोहिणी नक्षत्र आपको शुभ समाचार मिलने के योग इस समय बनेंगे। भाग्य की प्रबलता आपके साथ रहेगी, आपका मनोबल बहुत ऊंचा रहेगा। धैर्य और अनुशासन के साथ आगे बढ़ते हुए आप अपने हर टारगेट को पूरा करते हुए दिखेंगे। घर परिवार में उत्साह का, आनंद का माहौल रहेगा। अप्रत्याशित लाभ और खुशियां कई गुना बढ़ जाएगा, अपनों से नज़दीकियां बढ़ेंगी। तो दोस्तों, ये थी वो छह राशियां जो चंद्र ग्रहण से, देवों की इस दिवाली से लाभान्वित होने वाली हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।